दो समतलों के बीच का कोण निकालना भी हम सीखेंगे। देखिए समतल की इक्वेशन आपको दो फॉर्म में मिल सकती है, वेक्टर फॉर्म में या कार्टेशियन फॉर्म में। तो वेक्टर फॉर्म में मिलेगी तो अपना एंगल इस फॉर्मूले से आएगा, और यदि कार्टेशियन फॉर्म में मिलेगी तो अपना एंगल इस फॉर्मूले से आएगा। यहाँ पर देखिए मैंने एक एग्जांपल लिया है जिसमें ध्यान से देखो दो प्लेन की आपको इक्वेशन दे रखी है। ओके, तो यहाँ पर ये किस फॉर्म में आपके कार्टेशियन फॉर्म है, तो इनकी स्टैंडर्ड फॉर्म के साथ तुलना करें तो ए वन बराबर कितना है, बी वन वाई के गुणांक में जो आता है, सी वन जो जेड के गुणांक में आता है। यहाँ पर ए टू आपका थ्री है, बी टू माइनस सिक्स और यहाँ सी टू आपका माइनस टू। ओके, ये सब आने के बाद क्या करना है, यहाँ पे सिंपल सी वैल्यू रख देना है। चलिए मैं वैल्यू रखता हूँ, तो कॉस थीटा बराबर ए वन गुणा ए टू ये रहा। चलिए मैं गुणा करके लिखता हूँ डायरेक्ट, टू गुणा थ्री सिक्स, बी वन गुणा B two minus six, C one गुणा सी टू, ये भी माइनस का ये भी माइनस का, ध्यान रखिए माइनस गुणा माइनस प्लस हो जाता है, यानी आपका प्लस का फोर आएगा। नीचे क्या करना, अंडरूट में ए वन का स्क्वायर प्लस बी वन का स्क्वायर प्लस सी वन का स्क्वायर, कितना ए वन का स्क्वायर चार, इसका वन, और माइनस की संख्या और उसका स्क्वायर हो तो ध्यान रखना हमेशा प्लस का ही आएगा। ये आ गया चार, यहाँ पे अंडरूट में देखिए इसका स्क्वायर ए टू का, बी टू का स्क्वायर छत्तीस, इसका सी टू का स्क्वायर फोर। ओके, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए ऊपर कैलकुलेशन करते हैं तो आपका ये कट जाता है, कितना आता है, केवल और केवल फोर आता है। Four four eight plus one nine, nine का कितना होता है थ्री, यहाँ पे आपका ये उनपचास आ गया, उनपचास का अंडरूट कितना होता है सेवन, यानी फोर बाई ट्वेंटी वन आ गया। तो थीटा बराबर आपका कितना आ गया, cos inverse four by twenty one आ गया। ओके, यहाँ तक समझ आ गया। तो इस प्रकार से आप है जो दो प्लेन्स के मध्य का एंगल निकाल सकते हैं, anglebetweentwoplanes। Video कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताएं। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें, शेयर करें।